नमस्कार, himbuti Ayurveda में आपका स्वागत है। आप मानव शरीर के रोग व उनके इलाज से संबंधित अधिक जानकारी चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले।
को मिलती रहे। आज हम बात करेंगे fatty liver के बारे में। बदलती जीवन शैली और खानपान ने fatty liver की बीमारी दी है। जब liver में फैट की मात्रा बढ़ने लगती है तब उसे fatty liver disease कहते हैं। मेडिकल की भाषा में इसे liver डिसऑर्डर के नाम से भी जाना जाता है। fatty liver disease का आयुर्वेदिक उपचार भी होता है। भारतीय आयुर्वेद में fatty liver की आयुर्वेदिक दवा और इलाज है। fatty liver होने के मुख्य कारण अगर आप समझ जाए तो इससे बच सकते हैं। fatty liver disease मुख्यतः दो तरह का होता है। पहला अल्कोहल fatty liver disease और दूसरा non alcohol fatty liver disease. इन दोनों नाम से ही पता चलता है कि एक अल्कोहल के सेवन से होती है तो दूसरी उनको भी यह हो सकती है जो शराब नहीं पीते हैं। वर्तमान समय में fatty liver की बीमारी के बारे में सभी को पता होना चाहिए। fatty liver की बीमारी को समय रहते पहचानना जरूरी है। fatty liver disease के लक्षण आप भी आसानी से जान सकते हैं। जीवन शैली और खानपान के कुछ आसान उपाय fatty liver disease से आपको बचा भी सकती हैं। हर किसी को fatty liver disease के खतरे की जानकारी होनी ही चाहिए। fatty liver disease युवाओं के लिए साइलेंट किलर है। fatty liver का आयुर्वेदिक उपचार भारत ही नहीं विश्व भर में आयुर्वेदिक उपचार को लोग मानते हैं। fatty liver disease का भी आयुर्वेदिक उपचार होता है। fatty liver का आयुर्वेदिक उपचार खान पान के माध्यम से किया जाता है। इसके अलावा fatty liver की आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी मौजूद हैं। आइए जानते हैं कि fatty liver के आयुर्वेदिक उपचार के कुछ खान पान। प्याज से fatty liver का इलाज। आयुर्वेद में fatty liver का उपचार प्याज से करने को कहा जाता है। आयुर्वेद मानता है कि fatty liver के रोगी को प्याज का सेवन करना चाहिए। fatty liver disease के मरीज को दिन में दो बार प्याज खाना चाहिए। कच्चे प्याज का सेवन fatty liver में फायदेमंद होता है। छाछ से fatty liver का आयुर्वेदिक उपचार। संतुलन भोजन के साथ छाछ का सेवन fatty liver की बीमारी में फायदेमंद होता है। भारतीय खानपान में छाछ का विशेष स्थान है। fatty liver के आयुर्वेदिक इलाज में छाछ के सेवन की सलाह दी जाती है। fatty liver disease में आंवले का सेवन। अगर आप fatty liver disease से परेशान हैं तो आंवले का सेवन जरूर करें। आंवले के रस का सेवन ज़्यादा फायदेमंद होता है। कच्चे आंवले का नियमित सेवन fatty liver की समस्या को दूर करता है।
दोस्तों, आप हमारे चैनल को देखते रहें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सकें। हम समय समय पर आपको अनेक औषधियों के बारे में, बीमारियों के बारे में जानकारी देते रहेंगे। धन्यवाद।